अगर हम लोग बात करते हैं परमानेंट मैग्नेट मशीन्स की, तो अब तक हमने देखा, हमने डीसी मशीन देखा, हमने देखा कि जब परमानेंट मैग्नेट का हम लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू करा अपनी मशीन्स के अंदर, तो हमने देखा कि दो मशीन सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुई, एक थी डीसी मशीन और दूसरी थी Synchronous Machine. ठीक है, डीसी मशीन के अंदर दो मशीन जो नई निकल के आई जब हमने परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करा, एक थी पीएमडीसी और एक थी बीएलडीसी। ये दोनों मशीन हमने लास्ट लेक्चर्स के अंदर discuss कर चुके हैं। बीएलडीसी के लगभग लगभग छः लेक्चर मैंने रिकॉर्ड करे हैं। I hope वो लेक्चर्स आपको पसंद आए होंगे। बहुत डिटेल में हमने बीएलडीसी मोटर कवर करा है एंड पीएमडीसी मशीन के भी हमने दो तीन लेक्चर्स तैयार करे हैं। ठीक है, तो यानी कि डीसी मशीन लगभग हमने कवर कर ली है जिसके अंदर परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल होता है। नाउ अब की टर्न आता है Synchronous Machine का। तो Synchronous Machine जिसके अंदर हम लोग परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं, इस तरीके की मशीन को नाम दिया गया PMSM, यानी कि permanent magnet Synchronous Machine. ठीक है, तो यही हमारे यहाँ चर्चा का विषय होने वाला है और मेरा नाम pranjal है। आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे permanent magnet Synchronous Machine के बारे में और जानेंगे कि क्या होती हैं, क्या एडवांटेज होते हैं और कहाँ इनका इस्तेमाल करते हैं। ये सारा मैं इसी लेक्चर के अंदर कवर कर दूंगा। छोटा सा लेक्चर है, पूरा डिटेल में यहाँ पे हम इसको कवर करेंगे, ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं कंपेयर कर लूँ Synchronous Machine और PMSM को, ठीक है, तो सबसे पहले अगर कन्वेंशनल Synchronous Machine की बात करें तो यहाँ पे स्टेटर के ऊपर हम लोग थ्री फेस आर्मेचर वाइंडिंग करते थे। ठीक है, यहाँ पे हमने थ्री फेस आर्मेचर वाइंडिंग की है। rotor के ऊपर हम लोग क्या करते थे, ये हमारा rotor है, ये पर्टिकुलर हमारे पास ये rotor था और rotor के ऊपर हम लोग करते थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड वाइंडिंग। ठीक है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड वाइंडिंग का इस्तेमाल करते थे rotor पे और इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाइंडिंग को एनर्जाइज करने के लिए हमें एक डीसी सोर्स की ज़रूरत पड़ती थी। ये डीसी सोर्स हम लोग अलग अलग तरीके से दे सकते थे, बैटरी से देते थे। अगर बाहर किसी स्टैटिक चीज़ से आप डीसी सोर्स देंगे, अगर आप स्टैटिक चीज़ से यानी कि जैसे बैटरी हो गई या कोई भी डीसी सप्लाई जो बाहर है, सोर्स है, स्टैटिक है, अगर वहाँ से आप इस रोटेटिंग rotor के ऊपर डीसी सप्लाई देना चाहोगे तो आपको ज़रूरत पड़ती थी ब्रशेज़ की एंड स्लिप रिंग की। समझ में आ रहा है? तो जो कन्वेंशनल Synchronous Machine होती थी उनके अंदर हमें ब्रश और स्लिप रिंग की ज़रूरत पड़ती थी। हालांकि अगर अगर अल्टरनेटर की बात करें तो अल्टरनेटर को एडवांस करने के लिए आपको याद होगा मैंने डीसी एक्साइटेशन का पूरा एक लेक्चर बनाया हुआ है, काफ़ी पॉपुलर लेक्चर है और करीब दस हज़ार व्यूज़ उस पर आ चुके हैं, आप उस लेक्चर को देख सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे अगर हम उस लेक्चर की बात करें तो वहाँ पे मैंने बताया था कि कैसे इंजीनियर्स ने ब्रशेस और स्लिप रिंग को हटाया था, पर ये हर बार पॉसिबल नहीं है, यानी कि क्योंकि अल्टरनेटर हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल हैं और वहाँ से हम अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करते हैं, तो इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सर्किट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसीलिए वहाँ पे तो ये संभव है। लेकिन अगर हम बात करें जनरली, तो जनरली हमें ब्रश और स्लिप रिंग की ज़रूरत पड़ जाएगी कन्वेंशनल Synchronous Machine के अंदर। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? ओके, तो अगर हम बाहर से कोई स्टैटिक सोर्स का इस्तेमाल करते हैं तो उस सोर्स के लिए भी मुझे एक्स्ट्रा सोर्स, डीसी सोर्स चाहिए होगा अगर मैं कन्वेंशनल मशीन की बात करूं, क्योंकि भाई एक्स्ट्रा सोर्स इसलिए चाहिए होगा, सीधी सी बात है, अगर एक्स्ट्रा सोर्स नहीं दोगे तो बीच फिर फील्ड वाइंडिंग कहाँ से आएगी डीसी की, ठीक है। तो एक तो यही बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि हमें क्या है, require external DC source, clear हो गया यहाँ पे। तो इसमें पैसा एक्स्ट्रा चला जाएगा, प्लस एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड सिस्टम चाहिए होगा जो इस, जो, जो एनर्जाइज होगा इस एक्सटर्नल डीसी सोर्स से। और इस स्टैटिक सोर्स को, ये क्या है, ये एक स्टैटिक सोर्स है, इसको एक रोटेटरी पार्ट से जोड़ने के लिए मुझे ब्रश और स्लिप रिंग चाहिए होंगे, ठीक है। So this is conventional synchronous motor, जिसके अंदर ये सारी प्रॉब्लम्स हमने देखी थी। ना अगर हम बात कर लेते हैं इन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इंजीनियर्स ने डेवलप करी PMSM, यानी कि परमानेंट मैग्नेट Synchronous Machine. इसके अंदर हमने क्या करा, सिंपल सा काम किया, हम यहाँ पे जो नॉर्थ साउथ पोल बना रहे थे फील्ड वाइंडिंग को एनर्जाइज करके, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली फील्ड वाइंडिंग को एनर्जाइज करके, उसकी जगह हमने क्या करा, यहाँ पे ये यूज़ कर ली परमानेंट मैग्नेट। यहाँ मैंने लिखा हुआ है बल्कि परमानेंट मैग्नेट, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने ये जो <clears throat> जो नॉर्थ साउथ जो हम लोग फील्ड वाइंडिंग से एनर्जाइज कर रहे थे, उसकी जगह हम लोग परमानेंट मैग्नेट सीधा सीधा पिक्चर में ले आए। ना अब ये जो परमानेंट मैग्नेट तुम लेके आए हो, इसकी खास बात यानी कि इसके लाने से क्या हुआ, तो सबसे पहला एडवांटेज इसके लाने से ये हुआ कि हमें किसी भी तरीके के ब्रश और स्लिप रिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, हमें कोई भी ना तो ब्रश चाहिए होगा और ना ही स्लिप रिंग चाहिए होंगे। अब जब ब्रश और स्लिप रिंग ही तुमने पिक्चर से हटा दिए तो इससे क्या हुआ, इससे कई सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। सबसे पहली प्रॉब्लम, हमें कोई ब्रश डैमेज नहीं होगा, जब ब्रश यूज़ ही नहीं करेंगे तो डैमेज भी नहीं होगा। एफिशिएंसी बेटर मिलेगी, एफिशिएंसी बेटर मिलेगी क्यों, क्योंकि लॉसेस कम हो जाएंगे। कौन कौन से लॉसेस, ना तो कम्यूटेटर लॉस होंगे और ना ही फील्ड कॉपर लॉसेस होंगे। देखो यहाँ पे फील्ड वाइंडिंग थी, इस वाइंडिंग के अंदर जब करंट फ्लो करेगा आई फील्ड, तो इस फील्ड की वजह से क्या होगा, आई स्क्वायर I F का whole square into R F, ये लॉसेस होते थे। इसको आपको याद होगा, मैंने स्टार्टिंग लेक्चर्स जब परमानेंट मैग्नेट मशीन्स के बारे में चर्चा करना शुरू करी थी तो वहाँ मैंने बताया था कि ये जो लॉसेज होते थे these are called field copper losses, field copper losses. ऐसा क्यों कहते थे, क्योंकि ये फील्ड वाइंडिंग है और फील्ड वाइंडिंग की जो कॉपर लॉसेज जो होते हैं, फील्ड वाइंडिंग के अंदर जो वायर यूज़ कर रहे हो कॉपर का, वहाँ पे जो लॉसेज होते थे, तो उसकी वजह से हम लोगों ने इसको फील्ड कॉपर लॉसेज कह दिया। तो क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो किसी भी तरीके की फील्ड वाइंडिंग का इस्तेमाल नहीं करा गया है, तो अब जब फील्ड वाइंडिंग ही नहीं है तो कोई भी फील्ड लॉसेज नहीं होंगे, तो नो फील्ड कॉपर लॉसेज, एक लॉस ये हटा दिया हमने। दूसरी बात, मैंने किसी भी तरीके का ब्रश और स्लिप रिंग इस्तेमाल नहीं करे थे, तो कोई भी ये कम्यूटेटर और ब्रशेज और स्लिप रिंग में जो लॉसेज होते थे वो सारे बाहर हो गए, यानी कि कम्यूटेटर लॉसेज नहीं होंगे। भाई ये जो स्लिप रिंग होते हैं इन्हीं का एडवांस वर्जन होता है कम्यूटेटर, ठीक है। तो यानी कि अगर स्लिप रिंग इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो जो जो स्लिप होने के कारण, ब्रश और स्लिप रिंग के बीच में जो स्लिप होने के कारण जो लॉसेज होते हैं कभी कभी, तो वहाँ ना तो उस तरीके के कम्यूटेटर लॉसेज होंगे, ठीक है, स्पार्किंग टाइप की, और ना ही कोई ब्रश डैमेज होगा, क्योंकि भाई अब ब्रश है ही नहीं तो डैमेज क्यों होगा, ठीक है। तो क्योंकि ये सारे लॉसेस हमने पिक्चर से हटा दिए तो हमें एक बेटर एफिशिएंसी मिलती है PMSM में। तो यहाँ पे ये सारे अगर हम कंपेयर करते हैं सिंक्रोनस कन्वेंशनल मशीन को विद एडवांस PMSM से, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि परमानेंट मैग्नेट इस्तेमाल करके हमने सिस्टम को काफ़ी ज़्यादा सिंपल कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा लॉसेस कम कर दिए, एफिशिएंसी बढ़ा दी, ठीक है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि अगर हम इस पर्टिकुलर सिस्टम की बात करें तो इसके अंदर मुझे कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर की या मशीन की, तो वहाँ पे हमें इस पर्टिकुलर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिस्टम को फिट करने के लिए स्पेस भी ज़्यादा चाहिए होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें किसी भी तरीके का ऐसा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड सिस्टम फिट नहीं करना है, तो स्मॉल स्पेस यानी कि स्पेस रिक्वायरमेंट भी इसकी कम है। स्पेस रिक्वायरमेंट जो है वो क्या है, वो भी लो है। तो ये भी एक एडिशनल एडवांटेज हो जाता है, यानी कि अगर दोनों कंपेयर करें तो आप PMSM को प्रेफर करोगे as compare to the conventional SM। समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं ना। अगर हम कंस्ट्रक्शन वाइज देख लें तो कंस्ट्रक्शन वाइज आपको याद होगा मैंने जैसे BLDC के अंदर हमने इस्तेमाल करा था वैसा ही यहाँ पे है। हमने क्या करा है, थ्री फेज आर्मेचर वाइंडिंग के लिए स्टेटर फ्रेम है। स्टेटर का स्ट्रक्चर बिल्कुल सिमिलर होता है, just similar to the conventional synchronous motor. Synchronous machine का जो स्ट्रक्चर होता है, कन्वेंशनल, कन्वेंशनल SM का जो स्ट्रक्चर होता है बिल्कुल वैसा ही स्टेटर हमने इस्तेमाल करा है, कुछ खास चेंज नहीं करा है इसके अंदर, ठीक है। थ्री फेज आर्मेचर वाइंडिंग लगा देंगे, जैसा कि मैंने पिक्चर में यहाँ देखो ये लगाई हुई है three phase armature winding, clear हो रहा है यहाँ पे देखो, जैसे ये है, ये फेज वन हो गया, this is phase two and this is phase three. तो ये three phase armature winding simply मैंने की हुई है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे सिंपली आर्मेचर वाइंडिंग कर देंगे। उसके अलावा बात आती है अगर rotor की, तो rotor में हमने चेंज करा है। जनरली जो प्रेफर करते हैं वो हम करते हैं interior mount permanent magnet rotor का इस्तेमाल करते हैं। इसके ऊपर मैंने काफ़ी लेक्चर बनाए हुए हैं, अभी पीछे हमने देखा था, हम लोगों ने डिस्कस करा था मैग्नेटिक सीलियंसी को, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, अगर नहीं देखा तो उसको चेक कर सकते हो। इसी सीरीज़ के अंदर अभी पिछले एक दो लेक्चर पहले आपने देखा होगा मैग्नेटिक सेलियंसी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे मैंने रिवील किया है कि जब हम परमानेंट मैग्नेट rotor की बात करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफर होते हैं as compare to the normal rotor, यानी कि नॉर्मल rotor जो फिजिकली हम लोग जिनका इस्तेमाल करते हैं कन्वेंशनल मशीन के अंदर, वहाँ के rotor और परमानेंट मैग्नेट rotor, इनके बीच में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। सबसे बड़ा अंतर यही होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम नॉर्मल rotor की बात करें और वहाँ सेलियंसी है, अगर नॉर्मल rotor में सेलियंसी है तो X D greater than X Q आता है, लेकिन परमानेंट मैग्नेट rotor अगर है और उसके अंदर सेलियंसी है तो यहाँ पे क्या आएगा, X Q greater than X D आएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट चेंज, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको जाननी है तो ये लेक्चर देख सकते हो मैग्नेटिक सेलियंसी पे। हमने यहाँ पे ये सारी चीज़ें डिस्कस करी हैं और इसको बहुत इत्मीनान से आप देख सकते हैं, काफ़ी कुछ अच्छा डाला है इसके अंदर मैंने, तो पढ़िए जाके, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ नया जानने को मिलेगा। खैर, तो यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ डिस्कस करी। BLDC मोटर के अंदर हमने बात करी थी और भी मशीनें हमने जो परमानेंट मैग्नेट मशीन पड़ी हैं, तो बेसिकली दो तरीके के rotor हमने देखे थे। एक थे सरफेस माउंट, सरफेस माउंट देखे थे जिनको हम SPM कहते हैं, surface mount permanent magnet rotor. एक तो SPM देखे थे और एक देखे थे IPM यानी कि इंटीरियर माउंट। इंटीरियर माउंट में क्या था, सरफेस माउंट में क्या होता था पहले वो समझ लेते हैं। rotor के आउटर पे हम लोग ऐसे करके पोल माउंट कर देते थे नॉर्थ साउथ परमानेंट के, ठीक है। अब ये जो थी इससे प्रॉब्लम आ रही थी, स्पीड नहीं बढ़ा पा रहे थे क्योंकि ये आ, कह सकते हो कि मैकेनिकली उतना अच्छा डिज़ाइन नहीं है, क्योंकि इसके अंदर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काफ़ी इम्बैलेंस थी, तो हम ज़्यादा तेज़ नहीं चला सकते थे। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमने क्या करा, इन पोल्स को अंदर माउंट कर दिया, ये रहा।
ठीक है, और यहाँ नॉर्थ एंड साउथ लगा दिया, और ये जो हमने अंदर की तरफ माउंट करा तो इसे हमने कह दिया इंटीरियर माउंट। इससे क्या हुआ कि अब ये देखो एक बहुत ही स्मूथ डिज़ाइन हो गई, नॉइस कम कर दी, स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो कुछ कुछ ये सिलेंड्रिकल rotor की तरह हमने इसे बना दिया, लेकिन पोल्स जो अंदर मोड़े इसकी वजह से क्या हुआ, सेलियंसी बढ़ा दी, यानी मैग्नेटिक सेलियंस, यानी दिखने में सिलेंड्रिकल है पर एक्चुअल में अगर मैग्नेटिकली पूछोगे, एक मैग्नेट की नज़र से देखोगे तो वो कहेगी नहीं भाई ये तो सेलियंट है, दिखने में सिलेंड्रिकल है, फिजिकली सिलेंड्रिकल है, लेकिन अगर मैग्नेटिकली पूछोगे तो ये एक सेलियंट पोल है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरीके से, ठीक है। तो I hope समझ में आ रहा होगा। तो interior mount permanent magnet rotor का हमने इस्तेमाल करा इनके अंदर। तो ये हो गई rotor की, यानी PMSM बनाओगे तो IPM rotor का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, क्योंकि हमें मैग्नेटिक सेलियंसी चाहिए। SPM में मैग्नेटिक सेलियंसी बहुत कम होती है, यानी कि अगर मैं बात करता हूँ SPM की, जो यहाँ पे देख रहे हो ना, ये दिखने में तो सेलियंट है, यानी कि फिजिकली तो सेलियंसी है इनके अंदर, लेकिन अगर मैग्नेटिकली बात करें तो सेलियंट नहीं है ये, यानी कि मैग्नेटिकली इनके अंदर सेलियंसी नहीं है। दिखने में लग रहा है कि होगी, कोई तुमसे पूछेगा ये सेलियंट है कि ये, तो तुम कहोगे ये सेलियंट है। मैग्नेटिकली सेलियंसी पूछेगा तुम कहोगे ये है, लेकिन आंसर है गलत, आंसर है सही ये। तो फिजिकली ये तुम्हें सेलियंट दिख रहा होगा, लेकिन मैग्नेटिकली ये सेलियंट नहीं है। इसके लिए अगेन आप इस लेक्चर को देख सकते हैं, मैग्नेटिक सेलियंसी। क्लियर हो रहा है? खैर आगे चलते हैं। तो this is the rotor and stator structure. ना अगर हम बात कर लें टाइप्स ऑफ PMSM की, तो PMSM को जो है वो basically on the basis of direction of magnetic field में बांटा गया। यानी कि अगर PMSM की बात करें तो हमने rotor के बेसिस पे तो बांटना इसको कैंसिल कर दिया था, क्योंकि IPM ही हमारा काम चला रहा था। तो फिर किस बेसिस पे टाइप्स, यानी कि मार्केट में जो दो तरीके PMSM मिल रहे हैं वो किस बेसिस पे, तो on the basis of direction of magnetic field. यानी कि भाई जो मैग्नेटिक फील्ड तुम्हारा rotor परमानेंट मैग्नेट जो rotor ले रखे हो, वो जो मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है वो उसकी डायरेक्शन क्या है। ना ये एक अपने आप में एक अजीब वर्ड है यार, डायरेक्शन क्या है, नॉर्थ से साउथ ही होगी? नहीं, डायरेक्शन के बेसिस पे परमानेंट मैग्नेट को दो पार्ट्स में बांटा जाता है। एक होते हैं radial field permanent magnet PMSM और एक होते हैं एक्सियल फील्ड PMSM, ठीक है। इसको अगर मैं आपको ऊपर ऊपर से बताऊं तो फॉर एग्जांपल अगर तुम ये शाफ्ट ले रहे हो, ठीक है, और ये तुम्हारा rotor है, ओके, ये हो गया rotor, ठीक है, इस तरीके से, ओके। तो अगर अगर तुमने क्या करा, नॉर्थ पोल यहाँ बनाया है और साउथ पोल यहाँ बनाया है इस तरीके से, तो देखो इनका फ्लक्स यहाँ से निकलेगा और यहाँ से एंटर करेगा, ठीक है। So this is what we called axial PMSM, समझ में आ रहा है? This is, ये कहलाएगा एक्सियल PMSM, एक्सियल PMSM, यानी कि ऐसा, सॉरी PMSM, ठीक है, यानी कि ऐसा आ, ऐसा मैग्नेट जिसके अंदर फ्लक्स जो है वो पैरेलल है शाफ्ट के। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा है भाई, ये सब कुछ बयां कर दिया है मैंने इसी में। तो ऐसा rotor जिसके अंदर जो फ्लक्स है वो पैरेलल है शाफ्ट के, यानी शाफ्ट के जस्ट पैरेलल। देखो यहाँ पे देख सकते हो ये शाफ्ट की एक्सिस है भाई, ठीक है, और ये हो गई तुम्हारी नॉर्थ साउथ की एक्सिस, इसीलिए इसका नाम पड़ा एक्सियल, यानी कि अलोंग द एक्सिस. तो एक्सिस यही तो है rotor की भाई। rotor अगर हम बात करें, rotor ऐसे घूम रहा है, ठीक है, तो rotor अगर इस एक्सिस पे घूम रहा है, so this is the axis, ये हो गई एक्सिस, और इसी के पैरेलल अगर फील्ड बनाओगे तो this is what we called axial field. बहुत इंपॉर्टेंट, नाम यूं ही नहीं रख देते हैं हम लोग किसी भी मशीन के, कुछ ना कुछ रीजन होता है। So this is what we called axial field, यानी कि अगर हमारे पास ये rotor है और ये घूम रहा है इस तरीके से, तो अलॉन्ग द एक्सिस, तो उस एक्सिस के अगर पैरेलल फ्लक्स है तो व्हाट वी कॉल्ड, हम उसे कहेंगे एक्सियल फील्ड। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? ये होगी तुम्हारी एक्सियल फील्ड। वहीं पे अगर हम क्या करते हैं, सेम शाफ्ट ले लेते हैं, सेम rotor, ये हो गया, और this is what we called shaft. Okay, अब वापस से अब की हमने क्या करा, नॉर्थ यहाँ बनाया ऐसे करके और साउथ नीचे बना दिया है ये ऐसे करके। तो अब क्या हो रहा है, फील्ड देखो यहाँ से बाहर निकल रही है और यहाँ से एंटर कर रही है। क्लियर हो रहा है ऐसे। अगर ऐसा बना दिया तो देखो अब क्या हुआ, यानी कि यहाँ पे जो फ्लक्स है, flux is perpendicular to shaft. देखो ये शाफ्ट एक्सिस है और यहाँ से ये फ्लक्स जो है वो बाहर परपेंडिकुलर जा रहा है। So this is what we called radial, radial PMSM। समझ में आ रहा है? So this is what we called radial PMSM। ठीक है, यानी कि रेडियल यानी कि अलॉन्ग द रेडियस. देख सकते हो रेडियल का मतलब अलॉन्ग द रेडियस. तो देखो अगर हम बात करते हैं रेडियस कैसे ड्रॉ करोगे इस rotor का, तो हम ऐसे करके कहेंगे भैया रेडियल ये हो गया हमारा रेडियस ये, या ऐसे कह लो radius, this is what we called radius. तो देखो अलॉन्ग द रेडियस ही तो है, देखो रेडियस यही तो हुआ। समझ में आया बात? कभी भी रेडियस हम लोग शाफ्ट के एक्सिस में थोड़ी मेजर करते हैं, हम लोग हमेशा कैसे करते हैं, परपेंडिकुलर टू शाफ्ट रेडियस निकालते हैं। फॉर एग्जांपल दिस इज हमारा, अगर ये कोई सर्किल है और तुमसे कहा जाए ये एक्सिस है इसका रेडियस निकालो, तो देखो हमेशा परपेंडिकुलर टू शाफ्ट ही रेडियस निकालोगे, तो रेडियस जो होगा वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा, तो इसीलिए फ्लक्स जो होगा रेडियल, यहीं से वर्ड आया रेडियल फील्ड, यानी कि ऐसी ऐसा परमानेंट मैग्नेट जिसके अंदर जो फील्ड है वो अलॉन्ग दी रेडियस है, तो this is what we called radial field, यानी कि अलॉन्ग दी रेडियस कह लो या परपेंडिकुलर टू शाफ्ट कह लो। तो इसका मतलब क्या हुआ, फील्ड जो होगी फील्ड अलॉन्ग दी रेडियस, ठीक है। तो फील्ड जो है यहाँ पे वो रेडियस के अलोंग तुम्हें देखने को मिलेगी। क्लियर हो गया यहाँ पे, आई होप क्लियर बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। सो फील्ड अगर रेडियस के अलोंग है तो भाई रेडियल हो गया, फील्ड अगर शाफ्ट के परपेंडिकुलर है तो भी हम उसे रेडियल ही कहेंगे। क्लियर हो गया। अगर शाफ्ट के पैरेलल है तो हम उसे एक्सियल कहेंगे। तो आई होप समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर एक डिटेल्ड लेक्चर केवल रेडियल और एक्सियल फील्ड PMSM क्या होते हैं, इनके ऊपर डिटेल्ड लेक्चर जस्ट इसके बाद मैं अपलोड करूंगा, यानी कि उसके ऊपर मैंने एक सेपरेट लेक्चर बनाया हुआ है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर हो सकता है आपसे इंटरव्यू में ना पूछा जाए, वाइवा में ना पूछा जाए, तो हो सकता है आप इस पर रिसर्च करो, क्योंकि आने वाले समय में आप अगर M.Tech करते हो या फिर कहीं से PhD कर रहे हो तो वहाँ पे जब भी आप PMSM डिज़ाइन करोगे तो रेडियल और एक्सियल फील्ड की ज़रूरत आपको पड़ेगी। तो एज एन electrical engineer आपको पता होना चाहिए। तो इसके लिए मैंने क्या करा, एक सेपरेट लेक्चर आपके लिए तैयार कर रहा हूँ, उस पर काम चल रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबली इसके बाद जो होगा वो लेक्चर आपको मिलेगा, वहाँ पे हम बड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि रेडियल और एक्सियल फील्ड क्या होती हैं। ठीक है, तब तक के लिए आगे चलते हैं। ना अगर हम बात कर लेते हैं प्रिंसिपल ऑफ operation, तो भाई ऑपरेशनल प्रिंसिपल बिल्कुल सिमिलर है जैसा कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर के अंदर होता है, कोई चेंज नहीं है। भाई हमने चेंज करा भी कहाँ, हमने केवल फील्ड वाइंडिंग की जगह ही तो एक पर, वो परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करा था, बाकी और तो कोई ऐसा चेंज करा नहीं था। तो operation principle भी सेम रहेगा।
प्रिंसिपल आपको याद होगा, प्रिंसिपल सिंपल है। जब भी हम क्या करेंगे, थ्री फेज सप्लाई देंगे, तो हम जैसे ही हम क्या करेंगे, थ्री फेज सप्लाई देंगे जो कि 120 डिग्री स्पेस अपार्ट है और 120 डिग्री फेज अपार्ट है। जैसे ही तुम इस तरीके की सप्लाई दोगे तो एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी, और वो जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होगी, जैसे कि ये आ गई, उसको तो वो क्या होगी, एयर के अंदर रोटेट होने लगेगी। और ये जब रोटेट होगी तो हम कैसे भी करके इस rotor को इसके साथ लॉक करवा देंगे बाई इनिशियल स्टार्टर। जैसा कि आपने सुना होगा पोनी मोटर का इस्तेमाल करते हैं कन्वेंशनल जनरेटर के अंदर, सॉरी कन्वेंशनल मोटर के अंदर। तो उसी तरीके से किसी मोटर का इस्तेमाल करेंगे हम लोग, और या फिर डैम्पर वाइंडिंग का भी इस्तेमाल करते हैं सिंक्रोनस मोटर को सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए। तो किसी भी तरीके से अल्टीमेटली करना क्या है, हमें रोटेटिव मैग्नेटिक फील्ड आएगी और उसके साथ हम क्या करेंगे, मैग्नेटिकली लॉकिंग करा देंगे भाई अपने rotor की, और मैग्नेटिकली लॉक हो जाएगा rotor, तो उसके साथ ये घूमना स्टार्ट कर देगा। क्लियर हो रहा है? So this is the simple concept. तो रोटेटिव मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करनी है और मैग्नेटिक लॉकिंग करानी है, बस ये दो दिमाग में दो वर्ड याद रखने हैं कि मोटर ऑन करेंगे, रोटेटिव मैग्नेटिक फील्ड बनाएंगे और फिर मैग्नेटिक लॉकिंग कराएंगे। जैसे ऐसा होगा तुम्हारा सिंक्रोनस मोटर जो है वो रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। So this is the simple and basic principle of operation of a synchronous motor, and this is same operation. यही सेम हम जो है प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं PMSM में, कोई खास चेंज नहीं करा है। केवल ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड वाइंडिंग देख रहा है इसकी जगह ये हमने क्या करा, परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल कर लिया, बस और कुछ नहीं करा। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ similar to synchronous motor PM. हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई। देखो जैसा कि कन्वेंशनल कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर जो होती थी, कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर, उनके अंदर क्या प्रॉब्लम होती थी कि वो सेल्फ स्टार्ट नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि उनका इनर्शिया ज़्यादा होता था और मैग्नेटिक लॉकिंग नहीं हो पाती थी। तो सेम प्रॉब्लम यहाँ पर भी देखने को मिलती है। Similar to synchronous machine, PMSM is also not self starting. बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी ध्यान रखना इन नेचर। यानी कि अगर हम बात करते हैं, हमने क्योंकि हमने केवल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड वाइंडिंग को ही हटाया है, बाकी और कोई खास चेंज हमने PMSM में किया नहीं है, तो बिल्कुल वैसे ही जो जो ऑपरेशनल प्रिंसिपल एसएम का है वही PMSM का है। जो प्रॉब्लम एसएम में थी वो कुछ कुछ प्रॉब्लम हमारे PSM में भी रहेंगी। हमने केवल लॉसेस को दूर करा है, लेकिन जो इनर्शिया के कारण जो मैग्नेटिक लॉकिंग की प्रॉब्लम एसएम में थी वो PMSM में भी रहेगी, क्योंकि अगेन परमानेंट मैग्नेट का जब आप इस्तेमाल करते हो तो स्ट्रक्चर और बल्कि होता है, तो यानी कि इनर्शिया और बढ़ा ही रहे हो एक तरीके से। तो जब भी आप PMSM का इस्तेमाल करेंगे तो भाई आपने इनर्शिया काफ़ी ज़्यादा हाई होगा rotor का, जैसा कि एसएम में होता है, तो ये प्रॉब्लम वहाँ पे भी एग्जिस्ट करेगी। ठीक है, तो this is the core problem. ये प्रॉब्लम जो है सेल्फ स्टार्टिंग की, ये ऐसे की ऐसी ही बनी रहेगी PMSM में भी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? चलिए आगे चलते हैं। नाउ बड़ा इंपॉर्टेंट, मोटर से क्या चाहिए? मोटर से हमें टॉर्क चाहिए। हमेशा मैंने आपको बताया है जब भी लेक्चर्स मैंने लिए हैं कि भाई अगर जनरेटर है तो उससे हमें क्या चाहिए, उससे हमें चाहिए ईएमएफ, ई जनरेटेड, ठीक है, और करंट आई ए, यानी कि आई ए कह लो या I T कह लो, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो अगर हमें जनरेटेड वोल्टेज चाहिए, करंट चाहिए, तो हम इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट कर्व क्या ट्रैक करते थे आपको याद होगा, वीटी और आईटी का, ये इंपॉर्टेंट कर्व होता था, वीटी और आईटी, यानी कि टर्मिनल वोल्टेज कितना मिला, बन कितना रहा है उससे हमें मतलब नहीं, बाहर कितना आ रहा है, तो टर्मिनल वोल्टेज और टर्मिनल करंट कितना निकल के आया। और अगर यहीं पे मैं मोटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मोटर का काम क्या होता है, मोटर में हमें चाहिए टॉर्क और स्पीड का कर्व, यानी कि मोटर कितनी तेज चल रही है और कितना टॉर्क बना रही है अलग अलग स्पीड पे। तो these are the two important curve. जब भी आप जनरेटर पढ़ो, जनरेटर तैयार करो तो वीटी आईटी कर्व आना ज़रूरी है, भले ही बाकी कर्व तुम भूल सकते हो, ये याद होना चाहिए। और मोटर तैयार कर रहे हो तो टॉर्क और स्पीड का बीच का कर्व, तो बेसिकली टॉर्क यहाँ पे जैसे टॉर्क इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे वीटी। तो अब हम लोग क्योंकि सिंक्रोनस मोटर की बात कर रहे हैं, क्योंकि हमारी ये जो पूरी Special Purpose Machines हैं और इसके अंदर हम लोग जो discuss कर रहे हैं वो मोटर के ऊपर हमारा पूरा फोकस है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं सिंक्रोनस एम ले लेते हैं मोटर, अगर सिंक्रोनस मोटर की बात करोगे तो मोटर का फॉर्मूला कितना होता था, टॉर्क, जनरली टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, पी अपॉन ओमेगा होता है। ये हो गया सिंगल फेज। अगर थ्री फेज करोगे तो थ्री इंटू पी फाइव कर दो, यानी कि पर फेज की पावर इंटू थ्री, तीन गुना, ठीक। तो यहाँ पे टॉर्क का जो फॉर्मूला आ गया वो three P phi upon omega आ गया, ठीक। अब यहाँ पे टॉर्क की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, थ्री इंटू पी फाइव, यानी कि पावर अगर हम बात करते हैं तो जनरली सिंक्रोनस मोटर की जो पावर होती है वो हम क्या लिखते हैं, वो हम लिखते हैं V I cos cos theta. ये क्या होता था, ये होता था तुम्हारा पावर फैक्टर एंगल, ठीक है। This is power factor angle, this is terminal voltage, terminal current, और इस तरीके से हम लोग बना देते थे। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें, अगर हम इसको लिखते हैं, ये तो हो गया external, external power factor angle. जो जनरली हम लोग पावर फैक्टर एंगल की बात करते हैं वो एक्सटर्नल होता है, मतलब जो टर्मिनल पे मिल रहा होता है। लेकिन आपको याद होगा एक लेक्चर मैंने लिया है यहाँ पे, इसको मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला लेक्चर, ये लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है, फेजर एंगल। अगर आपने नहीं देखा है तो ये लेक्चर मस्ट वॉच है, क्योंकि इसके ऊपर गेट में इतने क्वेश्चन आए हुए हैं, आप देख सकते हो पाँच से दस क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो केवल फेजर एंगल पे घुमा फिरा के पूछे गए हैं। कभी फेजर डायग्राम से, कभी एंगल के बारे में पूछ लिया गया है कि किन के बीच में बनेगा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है ना। उस ये लेक्चर जो है वो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता है about internal power factor, torque, angle, इन सब के बारे में। This is torque angle, this is load angle, this is power factor angle and this is internal power factor angle. ये सारी बातें पूरी हमने बड़ी डिटेल में यहाँ पे चर्चा करी हुई है इस लेक्चर के अंदर, जाके देख सकते हो। बीस पच्चीस मिनट का लेक्चर है, ज़्यादा टाइम नहीं लिया है, ठीक है। तो ये लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है। खैर, तो यहाँ से एक बड़ा इंपॉर्टेंट ये वाला जो डायग्राम है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, फेजर कर्व, फेजर डायग्राम। ये यहाँ इस डायग्राम में मैंने इन सारे एंगल को मार्क करके बताया हुआ है। तो यहाँ से आप देख सकते हो, ये जो जनरली हम लोग बात करते हैं ना थीटा की, थीटा मतलब पावर फैक्टर एंगल, वो generally external power factor angle होता है, मतलब टर्मिनल वोल्टेज और आईए के बीच का, यानी कि टर्मिनल पे जो करंट मिल रहा है और टर्मिनल का जो वोल्टेज है। तो this is what we called power factor angle, और we can say that external power factor angle. वहीं पे अगर हम बात करते हैं इंटरनल पावर फैक्टर एंगल की, इंटरनल पावर फैक्टर एंगल मतलब काई, अगर हम इसकी बात करते हैं काई सही, जो भी हम लोग इसको कहते हैं, एग्जैक्ट मुझे एकदम से दिमाग से स्लिप हो गया ये, ठीक है, तो सॉरी साई कहते हैं इसे, काई नहीं साई कहेंगे, ठीक है, काई तो शायद ये होता है, ठीक, दिस इज काई।
ये हो गया साई आपका, ठीक है। तो ये हो गया साई। अगर हम साई की बात करते हैं तो साई क्या होता है, इंटरनल पावर फैक्टर एंगल, मतलब हमने पावर जनरेट, वोल्टेज जनरेट कितना करा, फेज वोल्टेज ईपी, और आर्मेचर करंट उसकी वजह से कितना फ्लो करा, आई है, तो इनके बीच का जो एंगल होता था, सो दिस इज साई। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। सो दिस इज आपका साई हो गया, ये एंगल निकल के आया। This is what we call internal power factor angle. ये नाम क्यों दिया गया इसे, इसे इंटरनल पावर फैक्टर नाम इसलिए दिया गया क्योंकि जो पावर, जो वोल्टेज जनरेट हो रहा है फेज पर फेज वोल्टेज, वो इंटरनली जनरेट हो रहा है, बाहर आते आते वीपीटी बन जा रहा है। जनरेट हुआ ईपी और टर्मिनल पे मिला वीपीटी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। ये हो गया जनरेटर में। अगर हम मोटर की बात कर रहे हैं तो जनरेट हुआ बैक वोल्टेज और टर्मिनल पे दे रहे हो वीपीटी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। So this is the difference. Clear हो रहा है यहाँ पे। तो ये हो गया जनरेटेड वोल्टेज, यानी कि जो आर्मेचर के अंदर बन रहा होगा वोल्टेज और आर्मेचर के अंदर जो करंट बन रही आई ए, इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है उसे हम लोग इंटरनल पावर फैक्टर एंगल काई से डिनोट करते हैं। तो यहाँ से इक्वेशन देख सकते हो कि अगर हम यहाँ से देखना चाहें इस पर्टिकुलर सिनारियो को, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा। तो अगर हम ये पूरा एंगल ना, थोड़ा सा स्क्रीन क्लियर कर देता हूँ ना, अगर हम बात करते हैं, ये है तुम्हारा torque angle lambda, this is what we call torque angle. इसको आप लेक्चर में देख सकते हो, मैंने बताया हुआ है टॉर्क एंगल। तो टॉर्क एंगल क्या होता है, टॉर्क एंगल होता है फाई एफ और फाई ए के बीच का, यानी कि फील्ड फ्लक्स और आर्मेचर फ्लक्स के बीच का जो एंगल होता है, this is what we call torque angle, क्योंकि यही दोनों फ्लक्स मिलके टॉर्क को जनरेट करते हैं। तो अगर ये टॉर्क एंगल है मेरे पास, ये रहा, अब अगर इस एंगल को मैं लिखूं तो इसको क्या लिख सकता हूँ, लैम्डा इक्वल टू 90 प्लस साई लिख सकता हूँ, 90 प्लस साई हो गया, ये लिख दिया यहाँ पे। नाउ यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो साई है internal power factor equal to equal to कितना हो गया, 90 माइनस डेल्टा, ठीक है, ये हो गया। तो अगर इसको कोसाइन कर दें तो cosine chi equal to, sorry cosine psi equal to cosine 90 minus delta, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन डेल्टा। आई होप समझ में आ गया होगा। तो देखो अब वापस आते हैं अपने काम पे। तो हमने क्या कहा, हमने कहा इंटरनल पावर फैक्टर एंगल, तो ईबी यानी कि बैक ईएमएफ जो मोटर के अंदर जनरेट हुआ है, मोटर के आर्मेचर वाइंडिंग में, दिस इज आर्मेचर फ्लक्स हो गया, करंट हो गया, और ये हो गया एंगुलर वेलोसिटी जिससे rotor रोटेट हो रहा है। So this is internal power factor angle आ गया यहाँ पे, काई साई आ गया यहाँ पे, समझ में आ रहा होगा, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ई बी आई वी के बीच में क्या हो गया, कॉस एंगल ये हो गया, दिस इज द पावर. अब ये पावर निकल के आई, अब इस एंगल को हम रिप्लेस कर सकते हैं, अभी मैंने पीछे देखा था इक्वल टू 90 माइनस डेल्टा, तो यहाँ से क्या आ जाएगा भाई, ये आ गया लैम्डा, सॉरी डेल्टा कह रहा हूँ, lambda, 90 minus lambda. So this is what we call sine lambda. Clear हो गया। So this is the important formula for conventional synchronous motor. Clear हो गया यहाँ पे, आईओ समझ में आ रहा होगा। तो यानी कि अगर हम कन्वेंशनल मोटर, सिंक्रोनस मोटर की अगर हम बात करते हैं और वहाँ पे टॉर्क निकालना चाहें तो उसकी वैल्यू ये कुछ निकल के आएगी, जिसमें ये बैक ईएमएफ है, दिस इज बैक ईएमएफ, जो कि कहाँ जनरेट होगा, जो जनरेट होगा armature winding of rotor, stator, stator की जो आर्मेचर वाइंडिंग है वहाँ पे जनरेट हो रहा होगा, जो हमने स्टेटर पे की है। दिस इज फ्लक्स यानी कि सॉरी करंट। क्लियर हो गया यहाँ पे। आई फेज क्या है यहाँ पे, फेज करंट, यानी कि पर फेज करंट कितना है, और ये याद रखना ये क्या है, फेज वोल्टेज है, फेज वोल्टेज, ठीक है। तो फेज वोल्टेज कितना जनरेट हुआ, फेज करंट कितना करी है, angular velocity into sine lambda. Clear हो गया यहाँ पे, साइन लैम्डा आ गया। This is what we call torque angle.
torque angle. Clear हो गया? तो आई होप ये समझ में आ रही होगी बिल्कुल। तो ये हो गया कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर में, ठीक है। अगर हम कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर लेते हैं, अगर हम PMSM ले लें तो भाई PMSM में हमने कोई चेंज करा ही कहाँ, हमने केवल परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल कर लिया, बाकी सब चीज़ें तो वैसी ही रहेंगी ना, तो बाकी सब चीज़ें वैसे ही रख लेते हैं, तो Torque भी सेम मिलेगा। T equal to three into E B into I phi upon में एंगुलर वेलोसिटी इंटू साइन यहाँ पे लैम्डा आ जाएगा। This is what we call torque angle, याद रखना दिस इज Torque angle. और ये किसके बीच का एंगल होता है, ये होता है फाई एफ के बीच का एंगल और फाई ए के बीच का, यानी कि फील्ड फ्लक्स, यानी कि ये वो फ्लक्स हो गया जो कौन बना रहा होगा, जो बना रही होगी तुम्हारी नॉर्थ साउथ की परमानेंट मैग्नेट, जो परमानेंट मैग्नेट जो एंगल बन, जो फ्लक्स बना रही है ना उसका एंगल, और आर्मेचर का जो फ्लक्स बन रहा है आर्मेचर फ्लक्स फाई ए, इसके बीच का angle, this is what we called torque angle. Clear हो गया यहाँ पे। तो आई होप पूरा लेक्चर अब तक आपको समझ में आया होगा, यहाँ पे कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लैम्डा याद रखना, लैम्डा इज आप is your torque angle and psi is your internal power factor angle. ये याद रखना इंटरनल पावर फैक्टर एंगल क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इंटरनल वोल्टेज और इंटरनल करंट, इंटरनल वोल्टेज मतलब जो आर्मेचर वाइंडिंग के अंदर वोल्टेज बन रहा होगा, आर्मेचर वाइंडिंग का जो करंट होगा उसके लेके बनाया गया, इसलिए इसे इंटरनल कहा गया। अगर मैं कहता टर्मिनल वोल्टेज और टर्मिनल करंट की बात कर लेता तो यहाँ पे आता, यहाँ पे क्या आता, साई की जगह आता theta, external power factor angle. Clear हो गया? तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, और डिटेल में जानना है तो इस लेक्चर को आप देख सकते हो फेजर एंगल के बारे में। नाउ आगे चलते हैं। तो अब यहाँ पे मैं कंपेयर कर लेता हूँ, अब तक मैंने Torque देख लिया, सब कुछ देख चुका हूँ, तो कंपेयर कर लेते हैं जल्दी से जाके लेक्चर को वाइंड अप कर सकें। तो भाई अगर कन्वेंशनल मोटर की बात करें तो यहाँ पे हमें ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी, स्लिप रिंग की ज़रूरत पड़ेगी टू एक्साइट करने के लिए फील्ड वाइंडिंग। भाई यहाँ पे एक डीसी लगाओगे, फिर ये डीसी तो स्टैटिक है, इससे इस rotor को दोगे तो भाई तुम्हें ब्रश और स्लिप रिंग की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं आपको मैंने बताया हुआ है एक स्टैटिक पार्ट को एक रोटरी पार्ट से जोड़ने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है इन सबकी। लेकिन अगर यहाँ पे देखें कोई ज़रूरत नहीं है डीसी सप्लाई देने की, क्योंकि ऑलरेडी हमने परमानेंट मैग्नेट ली है, तो कोई भी ब्रश या स्लिप रिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये पॉइंट बहुत अच्छा। दूसरी बात, large size for a given rating, यानी अगर हम बात करते हैं एक गिवन रेटिंग की, यानी कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी एक किलो वाट की मोटर हो तो उसके लिए ये अगर कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर मार्केट में खरीदने जाओगे तो थोड़ी सी बड़ी मिलेगी, ठीक है। जबकि अगर हम बात करते हैं एक किलो वाट की PMSM खरीदने जाओगे तो थोड़ी सी छोटी मिल जाएगी। रीज़न क्या है, सेम, ये भी एक किलो वाट की है, ये भी एक किलो वाट की है, one kilo watt one kilo watt. तो भाई ये इतना बड़ा साइज क्यों भैया, इसमें इस डीसी को भी तो फिट करना है ना। तो यहाँ पे ये तुम्हारी मशीन हो गई, प्लस साइड में आपके क्या कर रखा होगा, डीसी भी तो फिट करोगे। तो क्योंकि एक्सटर्नल आपको एक supply system, DC supply system को भी उसी मशीन के अंदर इंस्टॉल करना है, तो ऑब्वियस ही चीज़ है आपको क्या करना पड़ेगा, साइज को बड़ा करना पड़ेगा। तो क्योंकि हम लोग इस डीसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डीसी सिस्टम को हम लोग एक्साइट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसे एडिशनली ऐड कर रहे हैं, तो इसीलिए ये भी एक एक लार्ज साइज, यानी कि इसी की वजह से एक साइज बढ़ जाता है। जबकि PMSM में क्योंकि हमने क्या करा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डीसी सिस्टम को हटा दिया है फील्ड एक्साइटेशन को, तो हमें छोटी सी मोटर में भी काम चल जाएगा परमानेंट मैग्नेट से, ठीक है। नाउ अगर एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि PMSM में मिस है, ये हम कह सकते हैं डिसएडवांटेज कह सकते हो PMSM का।
इसके अंदर भाई देखो, अगर कन्वेंशनल एसएम की बात करें तो फील्ड वीकनिंग कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब आपको याद होगा जब हम फ्लक्स को कम करने की कोशिश करते हैं तो स्पीड बढ़ाने की कोशिश करते हैं। याद होगा ये बहुत ही पुराना मेथड चला आ रहा है, DC Machine में भी हमने इसका बहुत इस्तेमाल करा था, ठीक है। तो जनरली जब हम लोग फील्ड को वीक करते हैं तो स्पीड अपने आप को बढ़ाती है ताकि जो नेट इनके बीच का रिलेशन है वो सेम रह सके, ठीक है, ओके। तो अब क्या होता है, फील्ड वीकनिंग कंट्रोल तभी पॉसिबल हो पाएगा जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का इस्तेमाल करोगे, क्योंकि फील्ड वाइंडिंग को कम बड़ करने के लिए वोल्टेज डीसी सोर्स के साथ तुम्हें छेड़छाड़ करोगे, हो जाएगा काम। लेकिन अगर हम बात करते हैं PMSM में, तो PMSM में तो भाई ये संभव ही नहीं है। PMSM में हमने परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल किया, अगर परमानेंट मैग्नेट लिया है तो वहाँ पे ये भूल जाओ किसी भी तरीके की फील्ड को वीक कर सकते हो, क्योंकि वो तो परमानेंट है, परमानेंट मैग्नेट है। तो समय के साथ, एजिंग के साथ उसकी फील्ड वीक हो जाए वो अलग बात है, लेकिन कंट्रोल पॉसिबल नहीं है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। तो फील्ड वीकनिंग कंट्रोल भी पता होगा, नहीं पता है तो इसके ऊपर भी लेक्चर्स पड़े हुए हैं, DC Machine में जाके देख सकते हो कैसे हम लोग रेजिस्टेंस लगा के जो सप्लाई वोल्टेज होता है डीसी उसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, तो वो इस तरीके से, ताकि हम लोग क्या करें सेपरेटली में या कोई भी मशीन ले रहे हैं वहाँ पे हम फील्ड को वीक कर सकें। सारे मेथड पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं जाके। खैर आगे चलते हैं। एक अगला इंपॉर्टेंट है कि suitable for both small and high power rating, ठीक है। तो देखो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन आ जाता है कि भाई कन्वेंशनल मोटर जो है, अगर सारी कमियां कन्वेंशनल में है तो हम इसका इस्तेमाल क्यों करेंगे, छोड़ दें क्या? नहीं, करना पड़ेगा। कब? जब मेनली जब आप हाई पावर रेटिंग को ले रहे हो, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। यानी कि अगर हम बात करते हैं कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर की, तो जब भी तुम हाई पावर रेटिंग पे जाओगे, क्योंकि देखो जब हम हाई बड़ी मशीनें ले रहे होते हैं ना, तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है कंट्रोलिंग का। और अभी मैंने पीछे बताया कि फील्ड कंट्रोल केवल कन्वेंशनल में पॉसिबल है, PMSM में नहीं। तो आप अगर इतना पैसा खर्च कर रहे हो और तुम्हें कंट्रोल ही नहीं मिल रहा है स्पीड पे या उस पर फ्लक्स वीकनिंग कंट्रोल मिल ही नहीं रहा है, तो आप सोचोगे थोड़ा, तो बिल्कुल वही वजह है। तो इसीलिए हम लोग ये जो कन्वेंशनल एसएम है ये स्मॉल में भी यूज़ कर लेते हैं और लार्ज में भी, मेनली लार्ज में करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं PMSM की, तो इसका इस्तेमाल जो होता है वो छोटी मोटर में ही करा जाता है, क्योंकि छोटी मोटर है, छोटी जगह है, तो हम ज़्यादा साइज़ नहीं लेना चाहते, हमें ज़्यादा चिल्पो नहीं चाहिए उसके अंदर। तो हम ये सोचते हैं कि भाई छोटा साइज़ का मोटर ले लो, कॉम्पैक्ट बिल्कुल, और जिसमें परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल कराओ। तो आयु समझ में आ रहा होगा, जहाँ पे कंट्रोलिंग हमें फील्ड वीकनिंग कंट्रोल इतना ज़रूरी नहीं है, छोटी मोटरों में काम चल जाएगा। आगे चलते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है अंडर फॉल्ट। मान लेते हैं फॉल्ट हो गया, मोटर चल रही है, तो मोटर को तुम क्या कर सकते हो, डी एक्साइड एक बार को हम कर सकते हैं, एक बार को डी एक्साइड करके हम थोड़ा सा फॉल्ट को रिड्यूस कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं हमारे PMSM में कोई फॉल्ट आ गया, तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम फील्ड वाइंडिंग को डी एक्साइड कर सकें। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? यानी कि अगर हम आ, किसी भी तरीके का कोई फॉल्ट आ जाता है और आप पावर जनरेट कर रहे हो या मोटर चला रहे हो, तो वहाँ पे आप फील्ड वाइंडिंग को अगर तुम्हें एक ऑप्शन डी एक्साइड करने का मांगा जाए तो कन्वेंशनल में तो है लेकिन PMSM में नहीं है। तो फॉल्ट के टाइम भी PMSM उतना ज़्यादा सूटेबल नहीं है as compare to the conventional. यानी कि अगर फॉल्ट से टैकल करने की बात की जाए तो अगेन हम लोग क्या करेंगे, कन्वेंशनल पे ही जाएंगे। क्लियर हो गया यहाँ पे? खैर ये सारी बातें यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। ना अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन की, PMSM कहाँ पे यूज़ करेंगे और कहाँ मतलब इसकी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इतना नाम क्यों है PMSM का।
तो सबसे पहला बड़ा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में। इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में हम PMSM का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अंदर हम लोग जो मोटर यूज़ कर रहे हैं वो PMSM भी यूज़ हो। देखो कई बार आप लोग मुझसे पूछोगे कि सर इलेक्ट्रिक व्हीकल में आपने उस दिन बताया था ये मोटर भी इस्तेमाल करते हैं, आज आप बता रहे हो PMSM भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही जैसे एसी के अंदर हम लोग कई मोटर इस्तेमाल करते हैं। देखो क्या होता है कि हर मोटर्स का क्या है कि अलग अलग पर्पस है, तो अगर कभी जैसा एप्लीकेशन होती है वैसा हम मोटर का इस्तेमाल कर लेते हैं। कुछ ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं जिसके अंदर हम लोग PMSM इस्तेमाल करते हैं। अगर वहाँ पे हमें मान लेते हैं विंडो को, रियर व्यू मिरर को ऊपर नीचे करना है तो वहाँ पे हम लोग डीसी मोटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पीएमडीसी मोटर का। तो ये डिपेंड करता है कि कौन सा एप्लीकेशन में इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। तो आपका एक इस्तेमाल हो गया इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं PMSM का, ब्लोअर्स के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं हम PMSM का। एयर कंप्रेसर जो आपके आपने देखा होगा ये एयर कंप्रेसर होते हैं, इनके अंदर भी हम PMSM का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है विंड टर्बाइन में, विंड पावर जनरेशन के अंदर PMSG। PMSM मान लेते हैं परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर अगर है तो PMSG क्या हो गया, परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस जनरेटर, ठीक है। तो विंड टर्बाइन जो होती है भाई, विंड घूम रही है। अब विंड सोच के देखो आप, विंड हमने विंड टर्बाइन जो यानी कि विंड पावर प्लांट है, इसके लिए मैं कलर चेंज कर देता हूँ थोड़ा समझा पाऊँ। तो देखो यहाँ पे ये जो विंड पावर प्लांट होते हैं इनके अंदर जनरेटर पता कहाँ लगा होता है, यहाँ पे लगा होता है, ये होता है जनरेटर। और ये जो विंड है ये टर्बाइन घूम रही है, ये एज अ शाफ्ट वर्क करती हैं, ये एज अ प्राइम मूवर की तरह वर्क करती हैं, ठीक है। तो ये घूम रही हैं, विंड जो है वो प्राइम मूवर का सोर्स हो गया। जब विंड आएगी तो ये टर्बाइन घूमना शुरू करेंगी, ये घूमेंगी तो शाफ्ट घूमेगी जनरेटर की। अब जब शाफ्ट घूमेगी तो अब इतने से सिस्टम के अंदर हम कहाँ से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड एक्साइटेशन देंगे, तो इतनी कॉम्पैक्ट जगह के अंदर हमें एक जनरेटर लगाना पड़ता है, ठीक है। तो सिंक्रोनस जनरेटर, तो वो कहाँ से आता है, वो आता है यहाँ से PMSG के इस्तेमाल से। तो हम लोग क्या करते हैं, परमानेंट मैग्नेट का बना हुआ यानी कि फील्ड वाइंडिंग की जगह परमानेंट मैग्नेट यूज़ करते हैं और इस जनरेटर को इंस्टॉल कर देते हैं। इससे थोड़ा साइज़ कम हो जाता है और बनाना आसान हो जाता है, पावर को जनरेट करना कम कम जगह में। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि अभी हमने पीछे देखा था कि large rating with small size possible, large rating और स्मॉल साइज, ये फैसिलिटी केवल आपको स्मॉल साइज, ये फैसिलिटी कौन देता है, ये देता है PMSM। तो इसीलिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं विंड पावर जनरेशन में। जो लोग रिसर्च कर रहे होंगे उन्हें पता होगा, जिन लोगों ने M.Tech में एडमिशन लिया होगा उन्हें भी, अगर वो लोग विंड पे काम करेंगे तो PMSG एक one of the most important और we can say that leading generator है विंड पावर जनरेशन में। क्लियर हो गया यहाँ पे, आई होप समझ में आया होगा। तो इस लेक्चर को कंक्लूड कर देते हैं। आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इस लेक्चर के हमने इस लेक्चर के अंदर मैंने आपको बात करी डिफरेंट डिफरेंट हमने बताया कि कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने बताया यहाँ पे इस पूरे लेक्चर के अंदर कि PMSM कैसे एक इंपॉर्टेंट मशीन है, किस तरीके से वर्क करती है, हमने operation सीखा, फिर हमने उसके टाइप सीखे, फिर हमने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखी कि इनके एप्लीकेशन कहाँ है। साथ ही साथ हमने एडवांटेज और डिसएडवांटेज को कंपेयर करा कि कन्वेंशनल सिंक्रोनस मोटर और PMSM कौन में क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। तो आपको कौन सी चुननी है अपनी एप्लीकेशन के लिए वो आप इस कंपैरिजन टेबल से सीख सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। लेक्चर पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं लेक्चर बना के कोशिश करूंगा आपको वो डाउट सॉल्व करने की। Thank you.